हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप सबको पता है कि इस महीने में लास्ट में बोर्ड के एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे और HBSE वाले हों चाहे CBSE वाले हों, कुछ चीज़ें जो होती हैं बच्चों वो बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, क्योंकि वैसे आपने टेंथ में, जिन्होंने टेंथ में एग्ज़ाम दे रखे हैं, ट्वेल्थ वाले हैं उनके लिए ठीक है, लेकिन जो ट्वेल्थ वाले हैं और टेंथ वाले जो अगर फर्स्ट टाइम दे रहे हैं तो उनको थोड़ा नर्वसनेस होता है और रहता डाउट जो है वो ट्वेल्थ वालों को भी है कि पेपर में क्या होगा, क्या आएगा, कैसा होगा, कितने नंबर में हम पास हो जाएंगे, कितने नंबर में हम पास नहीं होंगे। तो उसी के ऊपर मैं आज की वीडियो लेकर आई हूँ बच्चों आप लोगों के लिए। तो बहुत सारे डाउट्स आज की वीडियो में हम ख़त्म करने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल कि कितने मार्क्स वाले जो हैं बच्चे पास होंगे, बहुत बच्चों के ये डाउट आ रहा है कि कितने मार्क्स वाला मैम पास होगा और हमें मिनिमम कितने मार्क्स लेके आने पड़ेंगे। तो फर्स्ट चीज़ ये है। दूसरी चीज़ बोल रहे हैं कि मैम इन जो ये पच्चीस दिन जो अब बचे हैं, बीस पच्चीस दिन जो बचे हैं, इसमें हमें क्या पढ़ना चाहिए, क्या नहीं पढ़ना चाहिए। दूसरी चीज़ कि एडमिट को लेके उनको बहुत डाउट है कि हमें एडमिट कार्ड जो है वो कैसा आएगा, कैसा नहीं आएगा और कब निकालना होगा, क्या क्या हमें करना होगा, क्या नहीं करना है, पेपर आता है तो हमें क्या फिलअप करना होगा, कैसी चीज़ें होंगी, क्या चीज़ें होंगी। तो बहुत सारी चीज़ें आज हम क्लियर करने वाले हैं, चाहे HBSE वाले हों चाहे CBSE वाले हों, दोनों के लिए ये वीडियो जो है बहुत इंपॉर्टेंट वाली होने वाली है, ठीक है ना। चाहे आप टेंथ क्लास के एस्पिरेंट हो चाहे आप ट्वेल्थ क्लास के हों, दोनों जो हैं बोर्ड के एग्जाम देंगे तो दोनों के लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, बहुत सारी चीज़ें आप लोग सीखने वाले हो उस वीडियो में। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हम अपनी वीडियो वन बाय वन में हर डाउट को क्लियर करूंगी। तो सबसे पहली चीज़ आती है कि बच्चों के मन में डाउट है कि मैम हमें कितने जो है मार्क्स लेने पड़ेंगे और कितने मिनिमम मार्क्स होंगे तो हम पास हो जाएंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ आप लोगों को बता दूँ, चाहे आप जो है टेंथ क्लास से हो चाहे आप लोग जो हैं वो ट्वेल्थ क्लास से हों, आप लोगों का जो एग्ज़ाम है वो एट्टी मार्क्स का बनेगा, है ना। एट्टी मार्क्स का आप लोगों का एग्ज़ाम बनेगा। आप लोगों को एट्टी मार्क्स में से मिनिमम जो है वो थर्टी लेके आने हैं, ठीक है। वैसे ट्वेंटी सेवन होता है, ट्वेंटी सेवन मार्क्स जो हैं वो पासिंग होते हैं, ट्वेंटी सेवन मार्क्स जो हैं वो पासिंग होते हैं, लेकिन आप लोग थर्टी मान के चलिए, ठीक है। थर्टी मार्क्स आपको एटलीस्ट लेके आने हैं। अगर आपके थर्टी मार्क्स हैं तो आप पासिंग लिस्ट में आ चुके हो, तो आपका एग्जाम जो है वो क्लियर माना जाएगा। ओके, तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखनी है कि अगर आपका एग्ज़ाम जो है वो एटी मार्क्स का है तो आप लोगों के ट्वेंटी सेवन मार्क्स जो हैं वो पासिंग मार्क्स गिने जाते हैं, ठीक है, वो पासिंग मार्क्स गिने जाते हैं। और उसके अलावा में पासिंग मार्क्स के साथ साथ जो है, इसीलिए मैंने बोला कि आप थर्टी का एस्टिमेट लगा के चलिए कि आपके अगर थर्टी मार्क्स बन रहे हैं ना तो आपका एग्ज़ाम जो है वो क्लियर है। ओके, तो फर्स्ट डाउट जो है वो I think clear हो गया होगा। बहुत बच्चों के कमेंट थे, जो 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 डाउट मुझे कमेंट में दिखे मैं उन्हीं के ऊपर ये वीडियो लेके आई हूँ, ठीक है। फर्स्ट चीज़ ये I think ख़त्म हो गई होगी कि मैम पासिंग मार्क्स जो हैं वो हमें कितने लेने चाहिए, तो ये फर्स्ट डाउट ख़त्म हो चुका है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। अब नेक्स्ट जो है बच्चे बोल रहे हैं कि मैम हमें जो है ये जो ट्वेंटी फाइव डेज़ का जो ट्वेंटी फाइव डेज़ जो है ये पड़े हैं, इसमें हमारी स्ट्रेटेजी जो है वो क्या होनी चाहिए, हमें जो है वो क्या पढ़ना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए, कहाँ से पढ़ना चाहिए। तो बच्चों यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि देखिए हर स्कूल में ना, चाहे वो HBSE हो चाहे वो CBSE हो, हर स्कूल ने जो है एक अपने जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर मॉडल टेस्ट पेपर डाले हुए हैं। क्या डाले हुए हैं? मॉडल टेस्ट पेपर डाले हुए हैं। तो ये जो मॉडल टेस्ट पेपर है बच्चों, ये जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट से ही आए हैं। तो आप लोगों को इसमें बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी आप लोगों को सोचने की ज़रूरत नहीं है कि एग्ज़ाम जो है वो यहाँ से आएगा या नहीं आएगा, क्योंकि ऑफिशियल वेबसाइट पर डले हुए हैं तो डेफिनेटली एग्ज़ाम यहीं से आएगा। आप लोगों को बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैक्सिमम एग्ज़ाम जो होने के चांसेस हैं वो यहाँ से बनते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को क्या करना है कि मॉडल टेस्ट पेपर, जो मॉडल टेस्ट पेपर हैं यहाँ से प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। दूसरी चीज़, फर्स्ट चीज़ ये हो गया कि मॉडल टेस्ट पेपर। अब जो है ये कहाँ पर आते हैं, जो आप HBSE की या फिर आप CBSE की, HBSE या फिर CBSE की ऑफिशियल वेबसाइट पर जब जाएंगे, है ना, जब आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे तो ऑफिशियल वेबसाइट पर आप लोगों को सारी चीज़ें मिल जाएंगी। बाकी आप लोगों के टीचर्स जो हैं वो पूरी तरह से हेल्प कर रहे हैं। इस टाइम पर टीचर्स का सहयोग बहुत ज़्यादा है, जितना हो सकता है हम लोग कोशिश करते हैं, हम लोग खुद टीचर्स हैं तो हम लोग कोशिश करते हैं कि बच्चों आप लोगों को जितना हो सकता है हम गाइड करें। बाकी स्कूल टीचर्स भी सब मोटिवेट कर रहे हैं, सब आप लोगों को जितना हो सकता है सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। ऑफिशियल वेबसाइट पर आप जब जाएंगे, चाहे वो HBSE की वेबसाइट हो चाहे वो CBSE की वेबसाइट हो, जब आप जाओगे तो आपको वहाँ पर सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो मिल जाएंगी, मॉडल टेस्ट पेपर मिल जाएंगे। तो आपको उन मॉडल टेस्ट पेपर को सॉल्व करके देखना है, उन मॉडल टेस्ट पेपर से जो हर क्वेश्चन है, किसी भी क्वेश्चन को आपको छोड़ना नहीं है, वहाँ से आपको प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। तो सेकंड जो चीज़ थी, जो सेकंड डाउट था आप लोगों का, वो यहाँ से क्लियर हो गया है। फर्स्ट क्या था कि आप लोगों को कैसे जो है तैयारी करनी है और क्या चीज़ें देखनी है, क्या चीज़ें नहीं देखनी है, मार्क्स जो है वो पासिंग कैसे आएंगे। और दूसरे में मैंने आप लोगों को बता दिया कि आपको पढ़ाई कहाँ से करनी है, कैसे करनी है, ठीक है, अ, कितना आप लोगों को पढ़ाई करनी है। ओके, मॉडल टेस्ट पेपर से पढ़ाई कीजिए, प्लस में जो आपको स्कूल में सिलेबस करवाया गया है वहाँ से पढ़ाई कीजिए, जो स्कूल में सिलेबस बताया गया है कि हाँ यहाँ से पेपर आने वाला है वो पढ़िए, ठीक है। तो I hope ये चीज़ भी क्लियर हो गई होगी। अब जो थर्ड डाउट है वो उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि बच्चे जो हैं ये पूछ रहे हैं कि मैम अगर हमारा, जैसे हम लोगों ने पूरे साल जो है वो पढ़ाई नहीं की है, हम लोगों ने पूरे ईयर जो है पढ़ाई नहीं की है, चाहे किसी का कोई भी रीज़न रहा हो, कुछ बच्चे जो हैं जैसे ऑनलाइन ही एग्जाम्स चले हैं, ऑनलाइन सारे स्ट्रक्चर चला है, तो उनका माइंड जो है वो पूरा माइंड सेटअप जो है वो उनका चेंज हो चुका है। आधों ने पढ़ाई की है नो डाउट, लेकिन आधे ऐसे भी हैं जिनका माइंड सेटअप पूरी तरह से बिगड़ चुका है, वो ऑनलाइन पर डिपेंड होते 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 बिल्कुल उनका माइंड जो है अब एकदम उनका लेवल जो है वो कम हो चुका है। तो उसके लिए भी बहुत सारी चीज़ें गवर्नमेंट ने सोची हैं। देखिए आप लोगों को, आप लोगों के लिए ही जो हैं, जो है बच्चे ऐसे हैं जैसे पासिंग मार्क्स ले आएँ या फिर उनको पास होने में प्रॉब्लम हो, रिटर्न ज़्यादा ना कर पाएँ, ऐसे बच्चों के लिए ही जो है फोर्टी मार्क्स का जो एमसीक्यू सेशन रखा गया है, ठीक है, प्लस फोर्टी मार्क्स जो है वो रिटर्न रखा गया है। एमसीक्यू का मतलब ये है कि ये जो सेक्शन है ना, ये आप लोगों को ऑप्शन वाला आएगा, मतलब चार ऑप्शन दिए होंगे आप लोगों को ए बी सी डी करके, और आप लोगों को एक पर टिक करना है। तो इस तरह का जो सेक्शन है वो फोर्टी मार्क्स का रखा गया है और फोर्टी मार्क्स का रिटर्न सेक्शन रखा गया है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है बच्चों, ठीक है ना।
तो अब मैंने आप लोगों को अभी बताया कि आप लोगों को पासिंग मार्क्स के लिए कितने मार्क्स चाहिए, हार्डली 27 मार्क्स, और ये बहुत ही कम मार्क्स हैं। 80 में से 27 मार्क्स वाला पास होता है, ठीक है। 30 लगा लीजिए, 30 मार्क्स वाला वो क्लियर है, ठीक है। लेकिन आप लोगों के 40 मार्क्स जो हैं वो सिर्फ एमसीक्यू से बन रहे हैं। एमसीक्यूज जो हैं वो आप लोगों के एमसी क्वेश्चंस जो हैं वो 40 मार्क्स के आने वाले हैं। तो यहाँ से आप लोगों का अच्छा पॉइंट ऑफ व्यू बन सकता है, यहाँ से आप लोगों का अच्छा प्रैक्टिस हो सकती है, अच्छे तरीके से आप लोग अपना प्रिपरेशन कर सकते हो। और अगर आप मान लीजिए कि आपने 40 मार्क्स में से आपके 20 जो हैं वो एमसीक्यू ठीक चले जाते हैं, ओके, 20 एमसीक्यू ठीक चल जाते हैं। उसके बाद में 40 मार्क्स का जो रिटर्न है एग्ज़ाम, 40 मार्क्स का जो रिटर्न एग्ज़ाम है उसमें से मान लीजिए आप टेन मार्क्स का भी क्वेश्चन जो है वो कर लेते हैं। टेन मार्क्स का कोई भी आप ऐसे चैप्टर्स हों जो आपको अच्छे से आते हों, दो एक चैप्टर तैयार करके चले जाइए, सारे के सारे करने की ज़रूरत नहीं है, सारे सिर्फ वही बच्चे करें जिनकी तैयारी फुल ऑन है, ओके। बाकी जिनका अभी माइंड सेटअप कम है, जिनका लेवल अभी कम है, तो आप लोगों को बच्चों क्या करना है, सबसे पहले तो कोई भी any three four any three four important chapters, ठीक है ना, any three four important chapters आप लोगों को प्रैक्टिस करने हैं। दूसरी चीज़ एमसीक्यूज़ जो होते हैं वो इंटरनल ही पूछे जाते हैं और उसके अंदर जो है वो ऑप्शन आते हैं, ठीक है, ऑप्शन दिए जाते हैं, तो आप लोगों को उस पर ध्यान देना है कि आप लोगों के ऑप्शनल आएंगे तो वहाँ से आपके मार्क्स बन सकते हैं। ओके, पासिंग मार्क्स के लिए 27 मार्क्स हैं, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, एक तो एमसीक्यूज़ पर वर्क कर सकते हैं, प्लस में 10 या 15 मार्क्स का रिटर्न कर सकते हैं। तो इस तरह का I think आप लोग अगर आप प्रैक्टिस करें, इस तरह की अगर आप पढ़ाई करें, तो आप लोगों को पास होना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। आप लोगों का ईजिली जो है पासिंग मार्क्स आ जाएंगे, ईजिली आप लोगों का एग्ज़ाम जो है वो क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर बिल्कुल भी घबराने की बात नहीं है, बहुत सारी चीज़ें गवर्नमेंट ने सोच समझ के ही रखी हैं बच्चों, ठीक है। तो आप लोगों को इसमें बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। ओके, अब सेकंड चीज़ आती है कि बच्चे कई नर्वस भी हैं कि मैम फर्स्ट टाइम हम एग्ज़ाम देंगे, चाहे टेंथ वाले हों ट्वेल्थ वाले हों, तो कैसा पेपर आएगा, क्या करना है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि पेपर में आप लोगों के तीन सेट होते हैं, ए बी और सी। ओके, तीन सेट होंगे। जैसे मान लो कि यहाँ पर एक बच्चा बैठा है इस बेंच पर, फिर इस बेंच पर बैठा है, एक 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 इस बेंच पर बैठा है। तो सेट जो है वो कैसे आएंगे, जैसे इसको ए मिला, इसको बी मिला, इसको सी मिला, इसको फिर से बी मिला, इसको ए मिला, इसको सी मिला, ऐसे करके, ठीक है। वैसे तो लाइन वाइज ही चलता है, जैसे कि फर्स्ट ए है, then B है, फिर सी है, फिर ए है, फिर बी है, फिर सी है, फिर ए है, फिर बी है, फिर सी है। इस तरह से सेट जो है वो पूरा चलता है। तो आप लोगों के सेट जो है वो डिवाइड रहते हैं। ओके, उसके बाद पेपर जो है वो कैसे आता है, जैसे बोर्ड का पेपर ऐसे करके शीट होगी आपकी। ओके, यहाँ पर आप लोगों का जो है वो सेट लिखा होगा, सेट बी ऐसे करके लिखा होगा, ठीक है। फिर यहाँ पर आप लोगों के रोल नंबर के लिए वो होगा।
जो आंसर शीट होगी, आंसर आंसर शीट में जो क्वेश्चन पेपर होगा वहाँ पर तो आपको सेट लिखा होगा, वो आपको आंसर शीट में जो है सेट भरना है। कैसे आएगा, जैसे आप लोगों की मान लीजिए ये आंसर शीट ऐसे होगी चौड़ाई में, आप लोगों को यहाँ पर जो है दिया होगा कि यहाँ पर आप लोगों को डिटेल्स जो है वो फिलअप करनी होंगी। जैसे फर्स्ट आपका नेम आ जाएगा, ओके, फर्स्ट आपका यहाँ पर एक बार मैं बता देती हूँ, यहाँ पर फर्स्ट आपका नेम आ जाएगा, उसके बाद में आपका रोल नंबर आ जाएगा कि आपका रोल नंबर क्या, रोल नंबर ध्यान से भरना है, ओके ना। शब्दों और अंकों दोनों में रोल नंबर भरना होता है बच्चों, तो हिंदी या इंग्लिश जैसे कि टेन करोड़ नाइन्टी सिक्स लाख ऐसे करके, ओके ना। या फिर आपको आप ऐसे भी लिख सकते हो, जैसे आपका रोल नंबर मान लीजिए ये है one zero zero eight seven five nine four two. आप कई बच्चों को ऐसे नहीं आएगा कि ये टेन करोड़ है, टेन लाख है ऐसे करके, तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो one zero zero eight seven five, ऐसे करके भी आप अपना रोल नंबर लिख सकते हो। अगर आपको वर्डिंग टाइप नहीं आ रहा है तो टेन करोड़ सेवेंटी फाइव लाख ऐसे करके नहीं आ रहा है तो आप ऐसे भी लिख सकते हो, ये चलेगा, ओके। फिर नेम हो गया, रोल नंबर हो गया, उसके बाद आपका वर्ड्स में रोल नंबर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपका सब्जेक्ट आ जाएगा, ऐसे करके कि किस चीज़ का पेपर है। और यहाँ पर आप लोगों का ऊपर एक सेट भी होता है, यहाँ पर आपको सेट लिखना होता है कि आपका कौन सा सेट आया है, ऐसे करके पूरी इन्फॉर्मेशन जो है जब आपका एग्जाम जब आप देने जाओगे तो वहाँ पर टीचर होंगे, वो आप लोगों को सब कुछ बता बता देंगे बच्चों। आप लोगों के जो टीचर्स हैं वो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल हैं, सारे के सारे आप लोगों की हेल्प जो है वो करने के लिए वहाँ पर रेडी रहेंगे, तो आप लोगों को बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ओके। तो ये चीज़ हो गई। उसके बाद एडमिट कार्ड का, अब लास्ट क्वेश्चन जो है वो एडमिट कार्ड का है कि बच्चों के आ रहे हैं कि मैम एडमिट कार्ड का क्या होगा। तो एडमिट कार्ड बेटा आप लोगों के आने वाले हैं, अगले हफ्ते तक आप लोगों के आ जाएंगे, next week, okay, next week या जो ये भी चल रहा है इसके अंदर आप लोगों के एडमिट कार्ड जो है वो आ जाएंगे। एडमिट कार्ड का आप लोगों ने देखिए क्या करना है, आपको अपने एडमिट कार्ड की दो कॉपीज़ रखनी है, ओके ना, ठीक है। दो कॉपीज़ निकाल के उसको रख लीजिएगा, कलर्ड प्रिंट आउट निकाल के रख लीजिएगा, ओके। एक प्रिंट आउट जो है वो आप लोगों को अपने पास रखिए, ठीक है, फॉर स्कूल, और एक प्रिंट आउट जो है वो आप लोगों को अपने हाउस में रखना है, मतलब घर पे रखना है, ठीक है ना, ताकि एक प्रिंट आउट मिस प्लेस हो भी जाए तो सेकंड आपका काम में आ जाए, ओके। जल्दी से जल्दी आप ये सारी चीज़ें समझ लीजिएगा, ये सारी चीज़ें अच्छे से देख लीजिएगा, कोई भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। आप लोगों को स्कूल टाइम पर पहुंचना है, सेंटर टाइम पर पहुंचना है, कोई भी मिस्टेक नहीं करनी है किसी ने, अपना जो एडमिट कार्ड आएंगे वो टाइम से निकलवा लेने हैं, ओके। तो इसके अलावा मैं जो जो मुझे डाउट्स पता लगते रहेंगे, जो जो मुझे पता लगेंगी चीज़ें कि हाँ ये ये चीज़ें मुझे बतानी चाहिए आप लोगों को, मैं आप लोगों के साथ शेयर करती जाऊंगी, तो कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं है। बस जैसे जैसे क्योंकि हम लोग खुद टीचर हैं तो हम लोगों का खुद शेड्यूल भी बिजी रहता है थोड़ा, तो इस वजह से, ओके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बच्चों। जैसा भी होता है आप लोगों को कोई डाउट रहे या कुछ भी परेशानी रहे आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि कमेंट में जितने कमेंट जो है मेजोरिटी होती है उन पर मैं वीडियो लेकर आऊँ, ओके। तो कुछ ना समझ आया हो कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, जैसे ही लेटेस्ट वीडियो आएगी आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाएगी, ओके। उसके साथ साथ आप एक चीज़ और कर सकते हैं, अपने फ्रेंड सर्कल में इस वीडियो को जितना हो सकता है शेयर कीजिएगा, चाहे वो CBSE बोर्ड से हो चाहे वो HBSE बोर्ड से हो। बहुत सारे सवालों के जवाब आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे, ओके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching, bye bye.